पर सभी बंदूकें एक ही बेसिक प्रिंसिपल पर काम करती हैं फुली आउटोमेटिक बंदूकों से अलग जो की लगातार फायर कर सकती हैं सेमी आउटोमेटिक बंदूकें एक बार ट्रिगर दबाने पर एक ही राउंट फायर करती हैं यह एक 9mm semi-automatic pistol है इस वीडियो में हम देखेंगे कि semi-automatic handguns और pistolیں कैसे काम करती है यह एक कार्टूस या कार्ट्रिज है इसे magazine में load किया जाता है जिसमें spring और follower इस पर दवाब बनाए रखते हैं magazine का design कुछ इस प्रकार का होता है कि कार्टूस आगे slide होकर ही बाहर आ सकता है इस magazine को बंदूप में रखा जाता है यहाँ पर बंदूप के अंदर के महतपून पार्ट्स दिखाए गए हैं बंदूप को पहली बार fire करने के लिए require spring के against slider को हाथ से पीछे खींचा जाता है इसके कारण कई चीज़ें एक साथ होती हैं जिन्हें हम एक एक करके देखेंगे slider के movement के कारण hammer पीछे आता है यह hammer hammer strut के जरिए main spring से जुड़ा होता है और इसलिए main spring को दबा देता है यह सियर है यह hammer के movement को कंट्रोल करता है जब slider पीछे जाता है तब सियर leaf spring के दबाब में hammer के साथ engage हो जाता है और hammer को वापस जाने से रोकता है जब slider को छोड़ दिया जाता है तब require spring के कारण slider अपनी पहले वाली स्थिती में चला जाता है जबकि hammer सियर के कारण अपनी स्थिती में बना रहता है इस प्रक्रिया को cocking कहते हैं जब slider पीछे आता है तो इस पर बने projection बैरल को पीछे की ओर धकेलते हैं जिसके कारण बैरल कुछ नीचे हो जाता है और इसलिए अब इसमें कार्टूस आसानी से भरा जा सकता है जब slider वापस लौट रहा होता है तो यह एक कार्टूस बैरल में ले जाता है और बैरल को अपनी पहले वाली स्थिती में धकेल देता है आर्टूस का पिछला हिस्सा एक्स्ट्रेक्टर में फस जाता है जो की slider से जुड़ा होता है पिस्टॉल अब फायर करने के लिए तयार है जब trigger दबाया जाता है सीर डिसकनेक्टर के माध्यम से धकेल दिया जाता है जिसके कारण यह hammer से disengage हो जाता है hammer अफ्री है और main spring के दवाब में यह firing pin जो की slider में fixed होती है से जा टकराता है बदले में यह firing pin कार्टूस के primer पर strike करती है primer में impact sensitive explosive होता है जो firing pin के टकराने की वज़ा से जल जाता है इसके कारण कार्टूस में रखे powder में आग लग जाती है जिसकी वज़े से बहुत सारी gases पैदा होती है और इस प्रकार bullet के पीछे की जगह बेहत high pressure gases से भर जाती है इसलिए bullet पर पीछे से बल लगता है जिसके कारण bullet बहुत तेज गती के साथ barrel से बाहर निकलती है बुलेट के बाहर आ जाने पर यह gases atmosphere में चली जाती है और अब यह bullet पर कोई बल नहीं लगाती है और बुलेट अपने momentum के कारण आगे बढ़ती जाती है बैरल में कुछ लकीरे और खांचे बने होते हैं जो आगे बढ़ते समय बुलेट को स्थिरता के लिए खुमा देते हैं जाग ऐसें बन्दूग पर भी समान और विप्रीट बल लगाती हैं पर चूकी बन्दूग काफी भाड़ी होती है इसलिए इसका acceleration बुलेट के मुकाबले काफी कम होता है और इसलिए यह पीछे की तरफ ज़्यादा गती प्राप्त नहीं कर पाती है विस्फोर्ट की कुछ एनरजी स्लाइडर को पीछे धकेलने में इस्तमाल हो जाती है केस या खोखा स्लाइडर के साथ पीछे आता है और एजेक्टर की मदद से बाहर निकाल दिया जाता है साथी साथ स्लाइडर हैमर को पीछे धकेलता है और बंदूग को अपने आप रिलोड भी कर देता है और अब बंदूग अगला रौंड फायर करने के लिए तयार है ट्रिगर दबाने पर सीधे सीर पर धक्का नहीं लगता है सीर डिसकनेक्टर की मदद से धकेला जाता है जब स्लाइडर पीछे की तरफ जाता है तो इस पर बने स्लोट की मदद से यह डिसकनेक्टर को नीचे की तरफ खिसका देता है अब ट्रिगर और सियर अलग हो गए हैं और इसलिए ट्रिगर दबे होने पर भी सियर हैमर के साथ एंगेज हो सकता है जब ट्रिगर छोड़ दिया जाता है तब डिसकनेक्टर लीफ स्प्रिंग के दवाब के कारण स्लाइडर के स्लोट में चला जाता है और अब बंदूक फिर से फायर की जा सकती है ग्रिप सेफटी बंदूक को अपने आप फायर करने से रोकती है जब बंदूक को हाथ से पकड़ लिया जाता है तब ही ट्रिगर डिसकनेक्टर के जरिये सियर को मूव कर सकता है